हेलो फ्रेंड्स, केरियर पॉइंट DLN के ओफिसली यूट्यूब चैनल पे मैं सुधिर मौरे आप सभी का स्वागत करता हूँ जैसा कि साथियों हमने अपने इस चैनल पे फिल हाल में जोग्रोफी की टेस्टिरी सुरू की हुई है जिसमें आपने कल इसके पहले हिस्से को कंपलीट किया था आज जो हैं हम लोग जोग्रोफी के सेकेंड हिस्से को कंपलीट करेंगे जिसमें महत्पूर 30 प्रशनों के स्रिंखला होगी जिसमें आप करते कोशन के आंसर लाइब चैट के थूँ देंगे मैं हर एक कोशन का डीटेल एक्स्प्लेनिशन आपको दूँगा और लास्ट में हम लोग एक रैपीड यानि रिवीजन कोशन को करेंगे तो इसलिए आप सुरू से लेके लास्ट तक हमारे चैनल से बने रहेंगे और जितने भी नए साथ ही हमारे इस चैनल से जुड़ रहे हैं मैं चाहूंगा कि आप जरूर हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें जिससे हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय से मलते रहें ठीक है साथियो तो आज की टेसरी जो हम सुरू करते हैं जो कि जोग्राफी का पार्ट टू है जिसमें पहला कोशन आपके लिए ये रहा हिमाले परोद स्रेडिया निम्न में से किस राज्य का हिस्सा नहीं है क्वेशन को आप ध्यान से देख सकते हैं हिमाले परोद स्रेडिया निम्न में से किस राज्य का हिस्सा नहीं है आपके विकल्प हैं उत्तराखन, उत्तर प्रदेश, सिक्किम या फिर हिमाचल प्रदेश आप सभी अपने कमेंट सेक्षिन में एंसर बताते रहें देखे जो पहला कोशन इसका जो आंसर है वो है उत्तर प्रदेश यानि उत्तर प्रदेश में हिमाले प्रवत की सेड़ी का कोई भी हिस्सा सामिल नहीं है आप इसके बारे में थोड़ा डीटेल देख सकते हैं भारत के प्रमुक हिमाले जो राज्य हैं उनमें जम्मु कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखन, सिक्किम, अरुडाचल प्रदेश, मेघाले, नागालेन, मडीपूर, मिजोरम और त्रिपूरा है इनके अलावा असम और पस्यम बंगाल के पहाड़ी छेतर भी इसके अंतरगत आते हैं जबकि उत्तर प्रदेश का विस्तार केवल मैदानी छेतर तक ही सेमी थे इसलिए साथ यो पहले कोशन का जो आंसर है भाय आप्सन बी बढ़ते हम अपने निक्स कोशन की तरफ देख सकते हैं लगू हिमाले किसके मध्य स्थित है आपके जो विकल्प हैं पहला है ट्रांस हिमाले और महान हिमाले के बीच बी आप्सने सीवालिक और महान हिमाले के बीच C option है Trans हिमाले और सिवालिक के बीच F D option है सिवालिक और वाहे हिमाले के बीच आज जितने भी भूगोल के कोश्चन है वो काफी ही important है जो आपको आगामी परिक्षाओं के लिए अतिम हत्यपोर है दिखें जो कोश्चन दूसरा है लगो हिमाले के इसके मध्य हिस्थीत है इसका जो आंसर है वो है आपका option B सिवालिक और महान हिमाले के बीच आप इसका explain सुन सकते है अध्यन की सुविधा के दिस्टी से हिमाले परोद स्रेडी को तीन भागों में वर्गी कृत किया गया है में पहला हिस्था महान या व्रिहत या फिर आंत्रीक हिमाले है दूसरे हिस्थे को लगो अत्वा मध्य हिमाले कहा जाता है जबकि तीसरे हिस्थे को उप हिमाले या फिर सिवाली की स्रेडी कहा जाता है महान हימाले हिमाले परोतमाला की सबसे प्रमुक तथा सरोच स्रेड़ी है इसकी जो चवड़ाई है वो कश्मीर में 900 किलो मीटर से लेके अरुडाचल प्रदेस में 120 किलो मीटर तक है जिसकी औसतन उचाई 600 मीटर है लगो हिमाले महान हिमाले के दक्षिड में उसके समनांतर विस्तित है इसकी ओसत चोड़ाई 50 किलो मीटर तथा ओसत उचाई 3500 से 4500 मीटर के बीच है उप हिमाले या सीवालिक स्रेडी हिमाले की सबसे दक्छडी स्रेडी है जिसकी ओसत उचाई 900 से 1200 मीटर तथा चोड़ाई 10 से 50 किलो मीटर है इस प्रकार लगो हिमाले, सीवालिक तथा महान हिमाले के मद्धे इस्थित है याँ आप देख सकते हैं कोशन नमबर जो सेकेंड इसका आंसर होगा भी बढ़ते हैं अपने नेक्स कोशन की तरफ उत्पत्ती की द्रिस्टी से निम्न परोज स्रेडियों में से सबसे नवीनतम कौन सी है अजन्ता स्रेडी, दूसरा यहाँ पर स्रेडी लिखा है, सी है कैमूर स्रेडी या फिर तीसरा है पटकोई स्रेडी हाला कि आपके जितने भी विकल्प है उसमें आंसर मौझूद है, इसलिए आप इस कोशन को देखे और आंसर करें देखे, कोशन नमर जो त्री है, उसका जो आंसर है वो है आपका आप्सिन डी, पटकोई स्रेडी यहां आप ध्यान देंगे, कि पटकोई स्रेडी जो है, वो हिमाले स्रेडियों में ही इस्तित है, जिसका निर्मार टर्सरी युग में हुआ था सेस सभी दक्षड और मध्य भारत में स्तित है, अता उप्रयोग में सबसे नवींतम परवत स्रेडी जो होगी, वो पटकोई स्रेडी है ठीक है साथ यो बढ़ते हम अपने निक्स कोशन की तरब कुशन नमर फोर्थ जो है, निम्नलिखित में कौन अकसाई चीन का भाग है आपके विकल्प है कारा कोरम स्रेडी, सीवालिक स्रेडी, कश्मीर घाटी या फिर लद्दाख फठार कुशन नमर जो चार है, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, देखिए इसका जो आंसर है, वो है अपसंडी लद्दाख पठार अकसाई चीन की जो इस्तिती है, वो भारत, चीन और पाकिस्तान के सीमाओं के संबिलन संधिस्थल पर है इस भारती भूभाग पर वर्स 1962 के युद्ध में चीन ने कबजा कर लिया था तब से यह भारत चीन के मद्ध सीमाओं विवाद का छेतर भी है लद्दाख पठार अकसाई चीन छेतर में ही इस्तित है ठीके साथ हो बढ़ते हैं हम अपने नेक्स कोशन की तरफ कोशन नमजर जो फिफ्ट है निमनलखीत में सबसे प्राचीन परवत स्रिंखला कौन सी है आपके विकल्प है हिमाले अरावली सी ओप्सने विंध है या फढ़डी है सत्थ पुड़ा आप सभी एक बार इस कोशन को देख सकते हैं कि निमनलखित में सबसे प्राचीन परवसरिंखला कौन सी है जितने भी साथ ही अभी इस समय हमारे इस चैनल को देख रहे हैं या या वीडियो को देख रहे हैं आप जरूर कमेंट सेक्षन में आए गलत यह सही जो भी आपको आंसर लगे अगर आप कमेंट करती रहेंगे तब ही आप अपने आपको परख भी पाएंगे तो मैं उमीद करता हूँ कि सभी साथ ही चैनल से जरूर जूडेंगे देखें जो कोशन नमबर फिप्थ है इसका जो आंसर है वो है उप्सन डी अरावली अरावली परव स्रेडी को सबसे प्राचीन परव सिंखला मानी जाती है आप इसके बारे में थोड़ा डीटेल समझ सकते हैं अरावली स्रेडी जो है गुजरात के पालनपूर से लेकर राजस्थान एओम हरियाडा से होकर दिल्ली तक लगभग आठ सो किलोमेटर की लंबाई में फैले हुई है इसका जो निर्माड है वो प्री कैम्ब्रियन काल से हुआ है जो 600 से 570 मिलियन वर्स पुर्व का माना जाता है यह भारत ही नहीं बलके विश्व की सबसे प्राचीन परवसरिंग खलाओं में से एक है तथा इसकी सरोच चोटी जो है वो गुरू सिखर है जिसकी उचाई 1722 मीटर है तो मुझे उमीद है कि आपको इसके बारे में पूरा डीटेल भी समझाया हो और आगामी परिक्षाओं में अगर ऐसे कोश्चन आया तो आपसे निस्सी तुरुप से गलत भी नहीं होंगे बढ़ते हैं अपने नेक्स कोश्चन की तरफ कोश्चन नमर जो सिक्स है आप देख सकते हैं दक्षिर भारत की सबसे उची चोटी कौन सी है आपके विकल्प है अनाई मुडी दोदा बिट्टा अमर कंटक या फ़र डी आप्शन है महेंद्र गिरी देखिए कोश्चन नमर जो सिक्स है इसका जो आंसर है वो है आपका उप्सन ए अनाई मुडी ये भी काफी इंपोर्टेंट कोश्चन है इसके बारे में आप डीटेल सुन सकते हैं जो अनाई मुडी है वो दक्षिर भारत की सरोच परोद चूटी है इसके उचाई 2695 मीटर है तथा यह केरल के इडुकी जिले में इस्थित है यह चोटी पस्चिमी घाट परोद का एक हिस्सा है ठीक है साथी हो तुम सिक्स नमर कोश्चन का जो आंसर है वो है अनाई मुडी बढ़ते है अपने नेक्स कोश्चन की तरफ कोश्चन नमर जो सेवेंथ है नर्मदा और तापती नदियों के मध्धे इस्थित है यह आपको बताना है कि इसमें से कौन सी परोद स्रेडी नर्मदा और तापती नदियों के मध्धे में इस्थित है आपके विकल्प है विं इंधिपर्वत, सत्पुडा स्रेडिया, राज महल पहाडिया या फिर अरावली पहाडिया Question no. 7 थे, इसका answer आप देख सकते हैं, वो है Option B, सत्पुडा की स्रेडिया सत्पुडा की जो स्रेडिया है, वो दक्कन पठार का भाग है, इसका विस्तार मध्य प्रदेश वो महारास्ट राज्यों में है इन स्रेडियों के उत्तर भाग पर नर्मदा नदी तथा दक्षडी भाग पर तापती नदी बहती है अता सत्वुडा की स्रेडिया दोनु नदीयों के मध्य में इस्थित है इसलिए इसका जो विकल्ब होगा वोगा उप्सन बी बढ़ते हैं अपने नेक्स कोश्चन की तरफ कोश्चन नमर जो एर्थ है आप देख सकते हैं निम्न में से कौन एक करनाटक, केरल एवं तमिलनाडू राज्यों के मिलनिस्थल पर इस्थित है आपके विकल्ब है अन्ना मलाई पहाड़िया, पालनी पहाड़िया, नंदी पहाड़िया या फिर निलगीरी पहाड़िया आज के टेस्थ में मैंने पूरा प्रयास किया है कि जितने भी स्टेट PCS में या SSC एक्जाम में जो भी महत्वपूर कोश्चन बार बार परिक्षाओं में पूछेंगे हैं, उन्ही की एक पूरी complete स्रिंखला है ये और परवत, पठार, दर्रे से संबने जो भी प्रस्टन होंगे आपको निस्सी तोर पे यहाँ पे उनके डीटेल आपको मिलेंगे देखे, कोश्चन नमबर जो आठ है, इसका जो आंसर है, वो है आप्शन डी, निलगिरी की पहाडियां तो आप इसके बारे में एक बार डीटेल समझ सकते हैं, जो निलगिरी की पहाडियां है, वो भारत के दक्षडी भाग में इस्थित एक परवतमाला है यहाँ परवतमाला पस्चमी घास रिंखला का इक हिस्सा है, तथा यह करनाटा केरल और तमिलनाडू राजियों के मिलनिस्थल पर इस्थित है ठीक है साथियों बढ़ते हैं अपने नेक्स कोश्चन की तरफ, कोश्चन नमबर जो नौ, चुकि इसको मैंने कलर चिंज किया है, यानि इसका आंसर दिखता हूँ कौन सबसे पहले देता है, और यह थोड़ा अलग भी कोश्चन है, आप देख सकते हैं ध्यान से भारती समुद्र सास्त्रियों ने अरब सागर के तल में बंबई से पस्सिम दक्षड में लगभग 455 किलो मीटर दूर, एक नए 1505 मीटर उचे परवत की खोचकी है, इस परवत का नाम रखा गया है, आपको बताना है कि इस परवत का नाम क्या रखा गया है, आप देख सकत हैं विकल, कैलास, सागर कन्या परवत, रमन सागर परवत, या फिर बंबई परवत, एक बार मैं कोशन रिपीट कर देता हूँ आपके लिए, भारती समुद्र सास्त्रियों ने अरब सागर के तल में बंबई से पस्सिम दक्षड में लगभग 455 किलो मीटर दूर, एक नए 1505 मीटर उचे परवत की खोचकी है, इस परवत का नाम क्या रखा गया है? कुशन नमर जो 9 है, इसका जो आंसर है, वो है option C, रमन सागर परवत, आप इसके बारे में थोड़ा डीटेल समझ लें, भारतिय समुंद्र सास्त्रियों ने तीन समुंद्र परवत स्रेडियों की खोचकी है, जिन में एक मध्य हिंद महा सागर बेसीन में, दूसरा पुर्वी अरब सागर में सागर कन्या, तथा तीसरा मुंबई से 455 किलो मीटर पस्सिम दच्षड में खोचा गया है, इस सागर का नामकरड महान वैज्ञानिक सीवी रमन के नाम पर रमन सागर परवत रखा गया है, बढ़ते हम अपने नेक्स कोश्चन की तरफ, कोश्चन नमर जो 10 है, महराष्ट यवम करनाटक में पस्सिमी घाट कहलाता है, तो यह जो फिलन दे बलांक से यहाँ पर आपको परना है कि महराष्ट यवम करनाटक में पस्सिमी घाट किस नाम से जाना जाता है, निलगिरी परवत, सहयाद्री, दक्कन पठार या फिर अन्नामलाई पहाड़ी, कोश्चन नमर जो दस से साथ ही इसका जो आनसर है वो है उप्सिमी घाट को महराष्ट गोवा यवम करनाटक में सहयाद्री के नाम से जाना जाता है, इसकी ओसत उचाईल लगभग बारा सो मीटर है, केरल में इसे सह परवतम के नाम से भी जाना जाता है, बढ़ते हैं अपने निक्स कोश्चन की तरफ, कोश्चन नमर जो इग्यार है उससे आप देख सकते हैं, काडमम पाहाडिया, जिन राज्यों की सीमाओं पर इस्तित हैं, वह है, आपके विकल्ब है A option है, करनाटक एवम तमिल नाडू, B option है करनाटक एवम केरल, C option है केरल एवम तमिल नाडू, यवर D option है तमिल नाडू एवम आग्धरप्रदेश, क्वेश्ट नमबर जो 11 है इसका जो आंसर है अब आप देख सकते हैं वो है option C किरल एवं तमिल नाडू इसके बारे में आप detail देख सकते हैं काडमम पहाडیا इन्हें इलाइची की पहाड़िया भी कहा जाता है क्योंकि इन पहाड़ियों पे इलाइची की व्यापक खेती की जाती है काडमम की जो पहाडिया है वो दक्षड भारत में दक्षडी पस्यमी घाट के किरल दक्षड पुर्वी हिस्से तथा तमिल नाडू के दक्षडी पस्यमी हिस्से में इस्थित है ठीक है जाती हो तो बढ़ते हैं में अपने निक्स कोशन की तरफ कोशे नमर जो बारह है इसमें भी देखना है कि कौन सबसे पहले आंसर करता है कमेंट सेक्षिन में देखे कोशे नमर बारह जो है निम्न में कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है आपके विकल्प है गरजात पहाडिया ये उडिसा में दिया गया है मांडव पहाडिया महराश्चा में नल्ला मलाई पहाडिया आंधर प्रदेश में या फिर सिवराय पहाडिया तमिलाडू अब ये D आप्सिन जो है ये तमिलाडू लिखा हुआ है अब आपने ये बताना है कि इसमें से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है मिल्कुल आप सभी अपने अपने कमेंट्स जो है जो आंसर है वो लाइब चैट में देती रहे है साथ ही मैं ये भी चाहूँगा कि जितने स्टुडेंट अभी इसमें इस वीडियो को लाइब देख रहे है एक बार आप जरूर सही से लाइक और सेयर कर दे जिससे और अधिक सथिक स्टुडेंट इस चैनल से जूट सके और उन्हें भी इस कोशन के फायदे मिल सकें देखें जो कोशन नमबर बार है इसका जो आंसर है वो है आपका आप्सिन बी आप्सिन बी जो दिया हुए मांडो पहारिया महरास्ट ये गलत एक है क्योंकि मांडो की जो पहारिया है वो गुझरात राजे में स्थित है नकी महरास्ट बाकी जो तीनों विकल्प है वो सही है यानि गरजात पहाड़िया ओडिसा में ही स्थित है मांडो पहाड़िया जो है वो गुजरात में है जो कि गलत है इसमें नल्ला मलाई की पहाड़िया वो आंधरा परदेश में ही है और सिवराई की पहाड़िया तमिलनाडू में सित है इसके कोश्चन नमर बारह में जो युग में सुमेली तो नहीं है वो है आपका उप्सन भी बढ़ते हम अपने नेक्स कोश्चन की तरफ कोश्चन नमर जो 13 है उसे आप देख सकते है भारत में निम्न में से कौन सी परवस्रेडी केवल एक ही राज्ये में फैली है आपके विकल्प है अरावली, सत्थपुडा, अजन्ता या फिर सहयाद्रे कोश्चन नमर जो 13 है साथियो इसका जो आंसर है वो है आपका उप्सन सी अजन्ता जो अजन्ता की पाड़ी है वो परवस्रेडी केवल एक ही राज्ये में है इसके बारे में आप डीटेल देख सकते हैं जो अजन्ता की स्रेडी है यह महराष्टर राज्ये के औरंगाबाद जीले में स्थित है इसका विस्तार केवल महराष्टर राज्ये में ही है अन्यका विस्तार एक से अधिक राज्यों तक है जैसे कि अगर आप अरावली कलेंगे तो अरावली जो है वो यह पस्टिमी भारत में सिथ सबसे प्राचींतम परवत है जो कि गुजराथ से आरंभ होकर दिल्ली के पास तक विस्तित है जबकि जो सत्पुडा है यह मध्य भारत में स्थित है जो गुजराथ से लेके 36 गड़ तक विस्तित है जबकि सहयादरी या फिर जो पस्टिमी घाट है या पस्टिमी घाट के नाम से तो जाना ही जाता है साथी या पस्टिमी तड़ पर गुजराथ से लेकर तमिल नाडू तक लगभग 1600 किलो मीटर में है यानि आप देख सकते है जो कोश्टिन नमबर 13 है इसमें अजन्ता को छोड़के जो कि किवल महाराष्ट में बाकी सभी स्रेडिया कई राज्यों से गुजरती है बढ़ते हम अपने निक्स कोश्टिन की तरफ इस कोश्टिन का भी आंसर कमेंट सिक्सें में पहले करें जीने आता है कोश्टिन नमबर 14 है आप उसे देख सकते है माउंट एवरेस सिखर पर चड़ने वाली पहली महिला कौन सी थी आपके विकल्प है जुंको ताबई, कैरोलीन मिकेलसन, वेलेंटरीना ड्रिसकोवा या फिर बचेंदरी पाल मुझे उमीद है कि maximum लोग इस कोश्टिन का आंसर भी गलत बताएंगे लेकिन आप सबी comment section में जरूर अपने आंसर करते रहें देखिए सात्यों कोश्टिन नमर जो 14 है इसका जो आंसर है वो है option A देखेंगे आप जुंको ताबेई इनके बारे में आप थोड़ा देख सकते हैं जुंको ताबेई जो है एक जापानी परवातर हो ही है इन्होंने 16 मार्च 1975 को माउंट एवरेश्ट को फता कर इतिहास रज़ दिया था तथा ऐसा करने वाली वह प्रत्थम महिला बन गे ये सातों महाद्वीप ये जो हैं सातों महाद्वीपों महाद्वीपों के सरोच सिखर पर चड़ने वाली पहली महिला भी है जबकि जो बचहिंद्री पाल है जो कि ज़्यादा तर लोगों का अंसर है बचहिंद्री पाल पहली भारतिय महिला है और इन्होंने जो सफलता पाई थी वो 1984 में पाई थी जबकि तामवेई ने 1975 में बढ़ते हम अपने नेक्स्ट कोश्चन की तरफ कोश्चन नमर 15 आप देख सकते हैं नंदा देवी सिखर स्थीत है आपके विकल्बे हिमाचल प्रदेश में B ओप्सन है उत्राखन C ओप्सन है उत्तर प्रदेश या फिर D ओप्सन है सिक्किम कोश्चन नमर 15 इसका जो आणसर है वो है उत्तराखन आप देख सकते हैं कि जो नंदा देवी सिखर है यह व्रिहद हिमाले परोट स्रिंखला में भारत के उत्तराखन राज्य में स्थीत है यह भारत की तीसरी सरोच चोटी है पहली जो दो चोटी हैं वो क्रमसा पहली है गाडवीन आस्टीन जिसे आपकी टू कहते हैं यह वो कंचन जंगा दूसरे नमबर पर और तीसरे पर जो है वो है नंदा देवी और इसके साथ-साथ आप यह भी दे सकते हैं जो नंदा देवी राष्ट्री उद्यान एक घोसित किया गया है इसे युनेस्को ने 1988 में प्राकरतिक महत्व के लिए विश्व धरोहर के रूप में भी सनरक्षित किया था ठीक है साथ है तो कोशन नमर जो 15 है इसका अंसर है option B उत्राखन बढ़ते हैं हम अपने next question की तरफ question number जो 16 है उसे आप देख सकते हैं निम्न परवत स्रीखरों में कौन सा भारत में अवस्थित नहीं है यानि निम्न परवत स्रीखरों में कौन भारत में स्थित नहीं आप देख सकते हैं विकल्प गोसाई थान, कामेत, नंदा देवी या फर D option है त्रिसून आज के जितने भी questions है मुझे पूरे उमीद है कि आपके लिए बहुत सब भी लोगों के लिए नए questions भी होगे आप जरूर इन्हें notes बनाईए वीडियो को एक से दो बार देखिए और इसके साथ-साथ explanation को सुनिए निस्षित तोर पे आपकी तैयारी बहतर हो पाएगी देखिए साथियो question नमर जो 16 है इसका जो answer है वो है आपका option A गोसाई थान, अब यहाँ इसका detail आप देख सकते हैं जो नंदा देवी है कामेत तथा त्रिसूल परवत सिकर भारत के उत्तरा खन राज्य में ही है जबकि गोसाई थान जोएं वो तिबबत में नेपाल की सीमा के निकट है यानि इन चारों option में गोसाई थान ही भारत से बाहर है बाकी जो तीन है वो उत्तरा खन में ही स्थित है इसलिए question number जो 16 है इसका जो आंसर होगा वो होगा option A बढ़ते हम अपने next question की तरफ question number जो 17 है आप देख सकते है नेलांग घाटी किस राज्य में स्थित है आपके विकल्प है हिमाचल प्रदेश, सिक्किम, कश्मीट या फिर उत्तरा खन question number जो 17 है इसका जो आंसर है वो है option D उत्तरा खन आप नेलांग घाटी के बारे में थोड़ा समझ लें नेलांग घाटी जो है ये भारत के उत्तरा खन राज्य में स्थित है भारत चीन सीमा के निकट सुरम्य नेलांग घाटी है जो वर्स 1962 के युद्ध के बाद नागरिकों के लिए बंद कर दिया गया था तथा मई 2015 से इसे परेटकों के लिए फिर से खोल दिया गया यानि जो नेलांग घाटी है वो आपके उत्तरा खन से सम्मंधित है बढ़ते हम अपने निक्स कोशन की तरफ कोशन नमबर जो अठारा है आम देख सकते हैं इसका आंसर करना है आपको पहले निम्न में कौन एक सही सुमेलित नहीं है ये दर्रों के नाम दिये गया है और आपको बताना है कि दिये गे दर्रे कौन से सही अपने अस्थान से सुमेलित नहीं है पहला है चांगला, जमुकिश्मीर, रोहतांग, हिमाचल प्रदेश, बोमडिला और उडाचल प्रदेश, सेला, उत्राखन आपने बताना है कि इसमें से कौन सा सही सुमेलित नहीं है इस कौन का जो आंसर है वो है आप देख सकते है वो है और उडाचल प्रदेश में है और बाकि जितने भी विकल्प दिये के है यानि चांगला, जमुकिश्मीर में ही है रोहतांग, हिमाचल प्रदेश, बोमडिला और उडाचल प्रदेश और जो सेला है वो उत्रा खड़ना होके बलकि कहां है और उड़ाचल प्रदिस में साथियो आप सभी कोश्चन को ध्यान से सुनते समझते और याद भी करते रहे क्योंकि लाश्ट में जब हम लोग रिवीजन के लिए आएंगे तो आपको बहुत कम समय में डारेक्ट आंसर बताना होगा और आपके लिए कोई विकल्प भी नहीं होगा तो लास्ट तक आप हमारे वीडियो में ज़रूर बने रहें देखें कोश्चन नमर जो 19 है उसको देखते हैं निम्न दर्रों में से किसे से होकर लेह जाने का रास्ता है आपके विकल्प है जो जीला दर्रा, सिपकिला दर्रा, चुम्बी घाटी या फिर बनी हाल दर्रा देखें कोश्चन नमर जो 19 है इसका जो आंसर है वो है आपका आपसन ए जोजीला दर्रा यानि आप देख सकते हैं जो जोजीला दर्रा है वो स्री नगर को लेह से जोडता है जबकि बनी हाल दर्रा जो है जम्मू को स्री नगर से जोडता है तथा सिपकिला दर्रा हिमाचल प्रदेश को तिबबत से जोडता है तो इस question का अंसर जो लिह जाने का रास्ता है वो है option A, जो जीला दर्रा बढ़ते हम अपने next question की तरफ question number 20 है, जो कि बहुत ही महत्वपूर question है नाथुला दर्रा किस राज्य में इस्थित है आपके विकल्प है अरुडाचल प्रदेश असम, मेगाले have a D option है, सिक्किम देखे, question number 20 है, जो आंसर है option D, सिक्किम आप नाथुला दर्रा के बारे में थोड़ा डीटेल समझे क्योंकि अक्सर पेपरों में यहां से question बनते है चो नाथुला दर्रा है, यह हेमाले छित्र में समुंद्र तल से 4508 मीटर की उचाई पर इस्थित है भारती छित्र में सिक्किम की राजधानी गंगटोक से 52 किलो मीटर पुरु में इस्थित नाथुला दर्रा चीनी छित्र में तिबटी पठार की चुम्बी घाटी में खुलता है यानि नाथुला भारत एउम चीन के वीच तीसरा सीमा व्यापार पॉइंट है यानि आप देख सकते हैं कि जो नाथुला दर्रा है ये भारत और चीन के बिच व्यापारी मार्ग का भी कारे करता है लेकिन ये तीसरा पॉइंट है जबकि इसके अलावा दो पॉइंट और है जहां से भारत चीन व्यापार होते हैं उसमें से एक पॉइंट है उत्तरा खंड में लीपूलेक तथा हिमाचल प्रदेश में सिपकिला वर्स 1962 में भारत-चीन युद्ध के दोरान नाथुला दर्रा को बंद कर दिया गया था जबकि आप देखेंगे फिर से इसे 6 जुलाई 2006 को पूना खोला गया हलाकि हाल की दिनों में फिर से इस दर्रे को लेकर विबाद बना हुआ है कि क्या भारत-चीन के व्यापार में इस दर्रे को फिर से बंद किया जाए या फिर नहीं तो आप धियार नखेंगे नाथुला दर्रा जो है ये सिक्की मराजे से संबन दित है बढ़ते हम अपने नेक्स कोश्चन की तरफ कोश्चन नमबर जो 21 है देख सकते है निम्न में कौन सा हीमनद सबसे बड़ा है आपके विकल्प हैं सियाचीन, बाल्टोरो, चोंगल लुंगमा, या फड़ी है बियाफो आप ध्यान रखेंगे, ये सारे कोश्चन ही रिपीटेट है भले आप बहुत सारे भी एक्जाम नहीं दियाँ लेकिन अगर आप जैसे जैसे एक्जामों को देंगे इन कोश्चन से सामना आपका जरूर होगा इसलिए आप इन्हें ध्यान से नूट करते चले और समझते चले देखें कोश्चन नमबर जो 21 है पूछा है कि दिये गे विकलपों में कौन सा सबसे बड़ा हीम नद है तो इसका आप आप आप्सन देख सकते हैं इसका जो सही आंसर है वो है आपसन ए आपका सियाचीन बाकी के बारे में आप देख लें जो सियाचीन है इसकी जो लंबाई है ये सत्तर किलो मीटर है जबकि जो बाल्टेरो है इसकी लंबाई जो है वो 62 किलो मीटर है चोंग लुंगमा जो है इसकी लंबाई जो है 42 किलो मीटर जबकि जो बियाफो है उसकी लंबाई जो है 63 किलो मीटर यानि इनमें जो सबसे बड़ा हीम नद है वो है सियाचीन बढ़ते हम अपने निक्स कोशन की तरब हिमाले के इस कोशन को आप ध्यान से देखेंगे हिमाले के हीम नदों के पिघलने की जो गती है वो है आपका विकल्ब एक कम है B आप्सन सबसे ज़ादा है C आप्सन विस्व के अन्य भागों के हीम नदों के समान है F द आप्सन सूचना उपलब्द नहीं है आपने बताना है कि हिमाले के हिम नदों के पिघलने की गती क्या है देखें साथे कोशन नमर जो बाईस है इसका जो आप्सन विस्व के अन्य विस्व के पिघलने की गती है वो सरवाधिक है आप देखेंगे कि गंगा नदी के उद्गर मस्थल परिसित गंगोत्री ग्लेसियर भी तेजी से पिघल रहा है इसी के परड़ाम सुरूप इसका जो विस्थार कम होकर पिछले पचास वर्सों की तिलना में लगभग आधा हो गया है यानि आप ये मान के चले कि जो हिमाले के हिम नदों की गती है वो बहुत तेजी से उप इखलते जा रहा है बढ़ते हैं हम अपने नेक्स कोश्चन की तरब कोश्चन नमबर जो तेई से आप देख सकते हैं अरावली एवं विंध स्रिंखलाओं के मध्य कौन सा पठार इस्थित है मैं रपीट करता हूँ रावली एवं विंधि स्रिंखलाओं के मद्य कौन सा पठार इस्थित्य आपके विकल्प है मालवा का पठार छोटा नागबूर का पठार दक्कन का पठार या फ़र डी आप्शन है प्रायदीप का पठार कौश्चन नमर जो तेई से साथ ही इसका जो आंसर है वो है मालवा का पठार आप इसे ध्यान लखेंगे जो मालवा का पठार है वो अरावली और विंधि स्रिंखलाओं के बीच में स्थित्य आप बढ़ते हम अपने नेक्स कोश्चन की तरफ कोश्चन नमर जो 24 है आप दीख सकते हैं ये भी एक नया कोश्चन आपके लिए होगा और इसका आंसर जो भी जानता है वो पहले कमेंट सेक्सिंट बने बता सकता है निम्न में से किस तट से भारत का ओसत समुद्र तल ना पा जाता है स्थान है वो आपके विकल्प मुंबई, चिन्नई, कोचीन या फिर विसाखा पटनम कोश्चन में रिपीट कर देता हूँ निम्न लखित में से किस तट से भारत का ओसत समुद्र तल ना पा जाता है कोश्चन नमर जो 24 है जो आंसर है वो है आपका उप्सिन बी, चिन्नई जो चिन्नई तट है वही से औसत समुद्र तल को मापा जाता है बढ़ते हम अपने निक्स कोश्चन की तरफ कोश्चन नमर जो 25 है आप देख सकते हैं प्राचीन भारती एतिहासिक भूगुल में रतनाकर नाम सूचक था यानि रतनाकर नाम से किसे जाना जाता था अरब सागर को, बंगाल की खाड़ी को प्रयाग में गंगा यमुना सरस्वती के संगम को या फिर हिंद महा सागर को आपने बताना इन चारों विकल्पों में कि किसे प्राचीन भारती एतिहासिक भूगुल में रतनाकर नाम से भी पुकारा जाता था 25 नमबर जो कोशन इसका जो आंसर वो है आपसन आपका D हिंद महा सागर को रतनाकर ज्वेल आफ माइन भी कहा गया है तो आप देखेंगे कि जो हिंद महा सागर इंडियन ओशन है उसे रतनाकर के नाम से भी प्राचीन भारत में उल्लेखित किया गया है बढ़ते हम अपने नेक्स कोशन की तरफ कोशन नमबर जो 26 है किसे केप कामोरीन के नाम से जाना जाता है किसे केप कामोरीन के नाम से जाना जाता है आपके विकल्प है मिजोरम, कश्मीर, कन्या कुमारी या फट्डी ऑप्सन है गुजरात कोशन नमबर जो 26 इसका जो आंसर है कन्या कुमारी को केप कोमोरीन के नाम से भी जाना जाता है इसमें कुछ ज़्यादा एक्स्पिनिशन की जो उड़त रही है आप देखिए नेक्स कोशन कोशन नमबर जो 27 है बैरंद्रीब अवस्थीत है यानि कहां पर यह इस्थीत है बैरंद्रीब जिसका जिकर हम लोगों निकल किया भी था आप्सन है आपके बंगाल की खाड़ी में अरब सागर में भूमद्य सागर में या फिर चीन सागर में कुशन नमबर जो 27 से साथ ही इसका जो आंसर है वो है आपका उप्सन ए बंगाल की खाड़ी में हाँ देख सकते हैं कि जो बैरंद्रीब है वो बंगाल की खाड़ी के अंडमान सागर में पोर्ट ब्लेयर से 135 किलो मेटर की दूर उत्तर पुरू में इस्थीत है यह दक्षड ऐसिया का एक मातर सक्रिय जो आला मुखी है इस जो आला मुखी में जो पहला उद्गार हुआ था वो वर 1787 स्वी में हुआ था तो आप दियान लखेंगे जो बैरंद्रीब है वो एक सक्रिय जो आला मुखी है जो कि दक्षड एसिया का एक मातर सक्रीज वाला मुखी है बढ़ते हम अपने नेक्स कोश्चन की तरफ कोश्चन नमर जो 28 है निम्न में से कौन सा एक प्रवाल द्रीप है ध्यान लखेंगे बहुत ही इंपोर्टेंट कोश्चन है ये निम्न में से कौन सा एक प्रवाल द्रीप है आपके विकल्प है नियू मूर दीप, कार नीको बार, अंडमान या फ़र डी ऑप्सन है लक्षडीप आज की टेस्ट में जितने भी कोश्चन है ये खास और से UPCC के एक्जाम में UP, PCS के एक्जाम में साथी टेट या फर सी टेट के जो भी एक्जाम होते है उन सभी एक्जामों में equally important कोश्चन है इसलिए आप जरूर से इस वीडियो पे ध्यान से सुनेंगे और इसे नोट भी करेंगे देखे साथी कोश्चन नमर जो 28 है निम्न में से कौन सा एक प्रवाल द्वीप है तो इसका जो आंसर है वो है option D लक्षदीप आप ध्यान लखेंगे कि जो लक्षदीप है वो प्रवाल द्वीपों का समूह भी कहा जाता है इसके बाद बढ़ते हैं अपने निक्स कोश्चन की दरब कोश्चन नमर जो 29 से आप देख सकते है स्री हरी कोटा द्वीप अवस्थीत है यानि स्री हरी कोटा द्वीप जो है वो कहां पेस्थीत है आपके विकल्प है चिलका जहिल के समीब B आप्सन महानदी के मुहाने के समीब C आप्सन पुलिकट जहिल के समीब या फ्रडी ऑप्सन है गोदावरी के मुहाने के समीब मैंने आपसे पहले भी का कि अगर आप हमारे टेस्स स्रीज में उपस्तित है तो अगर आपको जितने भी नए कोशन या कठीन कोशन है वो सारे ही याद हो जाएंगे जब हम इस कोशन को रिवीजन के मूड पे आएंगे तो इसलिए लास तक अगर आप बने रहें देखे कोशन नमबर जो 29 है इसका जो आंसर है वो है आपका उपसन C पुलिकट जील के समीब स्री हरी कोट जो द्वीप है वो आंधर प्रदेश में पुलिकट जील के समीब इस्तित है यह जील पुलिकट जील को बंगाल की खाड़ी से अलग करता है यहां भारत का उपगरह प्रक्षे पर किंद्र 37 धावन अंदरिक्ष किंद्र भी इस्तित है तो यह ध्यान रखेंगे काफी इंपोर्टेंट है स्री हरी कोटा द्वीप बढ़ते हम अपने लास्ट कोश्टन की तरफ और कई लोग तीस कोश्टन के बाद चैट से हट जा रहे हैं वो बिलकुल बने रहे हैं तब ही आप कोश्टन को याद भी कर पाएंगे कोश्टन नमर जो तीस है आज का सरक्रिक विवाद किन दो देसों के मध्य है आपके विकल्प हैं भारत अफगानिस्तान भारत पाकिस्तान चीन भारत और डी आप्सन है भारत बांगला देस देखे कोश्टन नमर जो तीस है इसका जो आंसर है वो है उपसन भी भारत और पाकिस्तान के मध्य सरक्रिक विवाद है आप इसके बारे में डीटेल समझ सकते हैं भारत यों पाकिस्तान के मध्य विवादित सरक्रिक कच्छ के रन में स्थित एक 96 किलो मीटर लंबा जली यानि दलदली छेतर है यह भारत की गुजरात और पाकिस्तान के सिंध प्रांथ को अलग करता है मुख्य विवाद कच्छ और सिंध के बीच समुदरी सीमा के निर्धान को लेकर है फिलहाल इस छेतर पर भारत का कबजा बरकरार है तो साथियों यह तो रहा आज के हमारे टेसरीज के 30 महत्वपूर कोशन जिसका मैंने एक्स्प्लिनेशन भी आपको दिया और बहुत सारे नए कोशन जो हैं जिन्होंने कई लोगों पहली बार भी सुने होंगे उन्हें यह कोशन तयार भी हो गया होंगे साथ ही अब हम लोग आप सभी तयार हो जाएं जितने भी हमने 30 कोशन आज की हैं उसको रिवीजन के मूड पे आते हैं यानि कि जो इसमें महत्वपूर 30 कोशन में हैं अब उसमें मैं आपसे कोशन करूँगा और आपको अगले कुछ सेकेंड में उसका डारेक्ट आंसर आपको लिखना होगा इससे होगा ये कि जितने भी कोशन अभी तक आपने सॉल्ब किये हैं वो तुरंट आपको याद हो जाएंगे हमेशा के लिए तो ठीक है साथ ही आप तयार हैं आज के रैपीड कोशन के लिए तो दीखिएँ अब रिवाईच करते हम लोग पहला कोशन जो आपका है वो यह रहा लघू हिमाले किसके मध्धे इस्थित है कोशन आप दिख सकते हैं हमने आपको आज के टेस्टिर्ज में पहला ही कोशन आपको यह दिया था आप option नहीं आप इसका answer बता सकते हैं comment section में देखे इसका जो answer है वो है सिवालिक और महान हिमाले के बीच लगू हिमाले इस्थित है ठीक है next question देखते हैं दक्षिड भारत की सबसे ऊची चोटी कौन सी है दक्षिड भारत की सबसे ऊची चोटी कौन सी है आप सभी जल्दी जल्दी से answer बताते रहें दक्षिड भारत की सबसे ऊची चोटी जो है वो है अनाई मुडी ठीक है बढ़ते next question की तरब नर्मदा और तापती नदियों के मध्य इस्थित आपको बताना है कि कौन सी स्रेडिया थी जो नर्मदा और तापती नदियों के मध्य इस्थित है और answer के साथ question का number भी लिखा करें जैसे यह तीसरे question का answer आप सभी को बताना है देखिए नर्मदा और तापती नदियों के मध्य जो है वह थी सत्पुडा की स्रेडिया बढ़ते इस question की طरफ कौन एक करनाटक कीरल य। तमिल नदू राजियों के स्थित है कौन एक करनाटक कीरल य। तमिल नदू राजियों के स्थित है आपको बताना है कौन सी वो परवत्स रिंखला है जिसका हमने explain पिछले questions में किया हुआ है बिलकुल देखे इस question का जो answer है वो है निलगिरी निलगिरी की जो परवत माला है वो करनाटक केरल और तमिलनाडू राजियों के मध्धे स्थित है या उनके मिलनिस्थल पर इस्थित है नेक्स question की तरफ बढ़ते हैं यह जिक्र हमने किया था कि भारती समुन सास्त्रियों ने अरब सागर के तल में बंबई से पस्सिम दच्छड में लगभग 455 किलो मीटर दूर एक नए 1505 मीटर उचे परवत की खोच की है इस परवत का नाम क्या रखा गया है बिल्कुल जो सबसे टफ कोश्चन होगा वो ही आपको सबसे बहतर ढंक से इस बार याद होगा कोश्चन नमर पाँच का अंसर आप सभी बताते रहें बिल्कुल उस परवत को जो नाम दिया गया वो नाम दिया गया था रमन सागर परवत नंदा देवी सिखर इस्थित है आपको बताना है नंदा देवी सिखर किस स्टेट में है किस राज्य में इस्थित है देखिए नंदा देवी सिखर जो है वो उत्तराखन राज्य में इस्थित है नेलांग घाटी किस राज्य में इस्थित है नेलांग घाटी किस राज्य में इस्थित है ये सबसे महत्वपूर सेक्सन है जो लोग अभी तक टेस्रीज में बने हुए थे लाश्ट में जरूर रहा करें क्योंकि यहीं से आपको रिवीजन होगा देखिए नेलांग घाटी जो है ये भी उत्राखन राज्य में इस्थित है यहाँ पर मैंने आंसर नहीं लिखा मैं आपको बोल रहा हूँ आप उसे सुनते रहेंगे कोश्चन नमर जो आठ है नाथूला दर्रा किस राज्य में इस्थित है अभी इसका हम लोग ने जिक्र किया था सिक्किम राज्य में आथूला दर्रा इस्थित है नेक्स कोश्चन है आपका कि कौन सा हीमनद सबसे बड़ा है कौन सा हीमनद सबसे बड़ा है बिल्कुल इसका जो आठ सर है वो है सियाचीन सियाचीन जो गलेसियर का था वो मैंने कहा हिमनद सबसे बड़ा है एक next question है कि अरावली यों बिध्य स्रिंखलाओं के मध्य कौन सा पठार इस्थित है अरावली परवत और बिंध्याचल परवत की स्रिंखलाओं के बीच कौन सा पठार इस्थित है इससे आपके यादास की भी चेकिंग हो जाएगी कि हाँ कितना देर तक आपको कोई चीज याद रहता है या कितना बेहतर आप समझते है देखे question number जो 10 है इसका जो आंसर होगा वो होगा मालवा का पठार जो मालवा का पठार है वो अरावलियों विद्धि स्विंखलाओं के मद्धि इस्थित है नेक्स question है आपका नेक्स question भी same है रिपीट हो गया है इसलिए हम बारह में question की तरह बढ़ते है किस तट से भारत का आउसत समूदर तल ना पा जाता है किस तट से भारत का आउसत समूदर तल ना पा जाता है question नमर जो बारह है कहां से समूदर तल से ना पा जाता है तो वो है आपका चिन नहीं नेक्स question की तरह बढ़ते हैं question नमर जो 13 है आप देख सकते हैं प्राचीन भारती एतिहासिक भूल में रतनाकर नाम सुचक था रतनाकर नाम किसे दिया गया था जल्दी से आप सभी बताएं मिल्कुल देखे question नमर जो 13 है रतनाकर नाम वो हिंद महा सागर जो इंडियन उशन है उससे कहा जाता है next question किसे केप कॉमुरीन के नाम से जाना जाता है 14 नमर कोशन है कि किसे केप कॉमुरीन के नाम से भी जाना जाता है मिल्कुल इस question का जो आंसर है वो है कन्या कॉमुरी कन्या कॉमुरी को केप कॉमुरीन के नाम से भी जाना जाता है आपने बताना है कि बैरन दीब कहां पेस्थित है बैरन दीब कहां पेस्थित है पंदरे नमर जो question है इसका जो आंसर है वो है बंगाल की खाड़ी बंगाल की खाड़ी के पास बैरन दीब पेस्थित है ठीक है बढ़ते है नेक्स question की तरफ स्री हरी कोटा दीब कहां पेस्थित है हमने एक जील का जिक्र किया हुआ थे कि उसी के निकट है आपको बताने है वो कौन सी जील है जिसके समेब स्री हरी कोटा दीब इस्थित है इल्गल साथ है इस question का जो आंसर है वो है पुलिकट जील पुलिकट जील के समेब स्री हरी कोटा दीब इस्थित है लाश्ट question है जो सर क्रीक विवाद किन दो देसों के मध्धे है सर क्रिक विवाद किन दो देसों के मद्ध है इसका अंसर तो आप निश्चित तोर पे सभी लोग देंगे बिल्कुल ये जो विवाद है वो भारत और पाकिस्तान के मद्ध है तो उमीदे साथियों कि आपको हमारा ये पैटरन जो रिवीजन का है ये भी जरूर आप सभी को पसंद आया होगा आप लोग कमेंट सिक्षन में ये जरूर बताते रहें कि नहीं इस पैटरन आपको कैसा लग रहा है या आप कुछ आप और भी चाहते हैं नयापन तो आप उसका भी सजेसन कमेंट सिक्षन में दे सकते हैं हम अपने अगले टेसरी में भी उसको जोड़ लेंगे देखिए ये हमारे आज के टेस्क का ये दूसरा सिक्षन था पहला था अबजिक्टिक कोश्षन जो तीस थे दूसरा सिक्षन था रैपीड कोश्षन और जो तीसरा है आप देख सकते हैं कि हमने कल आपसे एक प्रस्षन पोचा हुआ था लास्ट में तो उस प्रस्षन का आंसर मैंने बोला था कि आप सभी कमेंट सिक्षन में देंगे तो कुछ लोगों ने दिये कुछ लोगों ने आंसर नहीं भी किये तो मैं आज उस कोश्षन का आंसर आपको बताता हूँ तो कल का जो प्रस्षन था आप देख सकते हैं यदि भारती मानक समय के अनुसार पुरवाहन के 10 बजे हैं तो 92 डिगरी पुरवी देसांतर पर सीलांग का स्थानी समय क्या होगा आपके ये चार विकल्प दिये गए थे इसका जो आंसर है आप देख सकते हैं वो है आपका उप्सन बी यानि 10 बज के 38 मिनट पुरवाहन इसको आप ऐसे समझेंगे देखिए यहाँ पे जिक्र किया गया है कि देसांतर का तो आपको पता है कि जो भारत का मानक समय हुओ है और यहाँ पे 92 डिग्री पुरवी पूछा है यानि उससे पूरब दिसा में पूरब में बढ़ने पे आपको पता होना चाहिए कि समय बढ़ता है और हर एक डिग्री देसांतर पे चार मिनट का अंतर होता है तो आप देखेंगे कि साड़े 82 डिग्री पुरवी देसांतर से 92 डिग्री पुरवी देसांतर के दौरान टोटल साड़े 9 डिग्री देसांतर का अंतर होगा तो साड़े 9 डिग्री का मतब 9 डिग्री में आपके 36 मिनट होगे और आधे डिग्री में 2 मिनट यानि टोटल 38 मिनट समय और आंगे हो जाएगा तो चुक्कि उस समय 10 बज रहे थे तो 38 मिनट बाद 10 बज के 38 मिनट होगे यानि इस question का जो answer होगा वो option होगा B साथियों यह रहा आज का question जो आपको लाइब चैट में तो नहीं बताना है इस पूरे वीडियो के complete होने पे आप हमारे comment section में जरूर इसका answer करें तो यह रहा आज का प्रसनाप के लिए अंत में पाल घाट निमनलिखित में से किन के मध्धे इस्थित है आपके विकल्प है नीलगिरी और काडमुम पहाड़िया B option है नीलगिरी और अन्ना मलाई पहाड़िया C option है अन्ना मलाई और काडमुम पहाड़िया D option है काडमुम पहाड़िया और पालिनी पहाड़िया इस question को आप वीडियो में एक दो बार फिर से देख सकते हैं इसके answer को आप search करिए फिर इसके बाद answer को आप comment section में कल के test से पहले तक आप बता सकते हैं तो ठीक साथी हो ये तो हमारे आज के test से रीच का रहा उमीद है आप सबको पसंद भी आया होगा अब लाश में मैं आप से ये चाहूँगा कि अगर आपके लिए हम लोग इतना प्रयास कर रहे हैं तो आप जरूर से हमारे इस वीडियो को एक बार लाइक जरूर करें जिन लोगों ने subscribe नहीं किया वो हमारे चैनल को subscribe भी कर सकते हैं carrier point deal in को साथ ही आप हमारे टेलिग्राम चैनल पर आजाएं क्योंकि हर एक वीडियो के बाद तुरंत इसका पीडिया फाइल हमारे टेलिग्राम चैनल से आप ले सकते हैं और इसके साथ-साथ अब अगर हमारे चैनल और कोचिंग के बारे में डीटेल चाहते हैं हमारे वेबसाइट से भी विजिट कर सकते हैं और साथ ही WhatsApp ग्रूफ, Facebook पेज पे भी आप हमें लाइक कर सकते हैं ठीक है साथ ही तो यह रहा आज का टेसरीज और इसके अलावा अब भी ठीक 9 बचे आप देखेंगे सिवम सर साइन्स की क्लास जो भी क्लासे से उनकी हो रही है आप ReadUpon जो हमारे एक साथी चनल है उससे भी आप जूड़के उससे जरूर आप फॉलो करें वहां भी काफी अच्छी टीचिंग हो रही है और वहां पे काफी अच्छी चान का रही है आपको मिलेगे ठीक है तब तक के लिए आज के लिए धन्यवाद फिर मिलते हैं कल निक्स्ट वीडियो के साथ